तो भाई साहब स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर और आज हम बात करने वाले हैं, एक्चुअली आज नहीं, आने वाली कुछ वीडियोस के अंदर हम ip address के बारे में बात करने वाले हैं और ip address से रिलेटेड हर उस चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं जो आपको ट्रेस करने में हेल्प कर सकती है या फिर आपकी आइडेंटिटी रिवील कर सकती है। प्लस हम उन चीज़ों के बारे में या उन उपायों के बारे में भी बात करेंगे जो आपकी आईडी को हाइड कर सकते हैं या फिर जिनसे आप अपनी अपने आप को ट्रेसर्स या जो trackers होते हैं, जो बहुत सारे जो लोग बाहर बैठे हैं जो आपको ट्रेस करना चाहते हैं, उनसे आप अपने आप को बचा सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं ip address होता क्या है, इसके टाइप्स क्या होते हैं, किस तरह से आप अपने कंप्यूटर या अगर इसके अंदर अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं जैसे कि linux, windows या macOS वगैरह उसमें, या फिर अपने फ़ोन वगैरह में किस तरह से आप अपने ip address को ढूंढ सकते हैं और कैसे उसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं फिर, और क्या। तो मैं ज़्यादा डीप में ना जाते हुए जस्ट बेसिक से शुरुआत करता हूँ और आपको बताता हूँ कि ip address होता क्या है। सबसे पहले ip address एक यूनिक नंबर होता है जो कि हर एक डिवाइस का होता है। आपका फ़ोन, आपका कंप्यूटर, आपका लैपटॉप, या अगर आपके पास में कोई गेमिंग कंसोल है उसका भी, या आपके पास में कोई भी स्मार्ट डिवाइस है जो नेटवर्क से कनेक्ट होती है, या आपके कोई अगर आपके घर में ब्रॉडबैंड कनेक्शन है जिससे जिसमें एक राउटर है जिससे आप मल्टीपल डिवाइसेस कनेक्ट करते हैं, तो हर उस डिवाइस का ip address होता है। इससे इससे हेल्प मिलती है किसी भी डिवाइस को आइडेंटिफाई करने के लिए। अभी आपकी स्क्रीन पर एक ip address का एग्जांपल आ रहा होगा जो कि आपको पता होगा अगर आपने कहीं देखा हो या आपने नेटवर्किंग पढ़ी हो। इस वीडियो के लिए आपको बिल्कुल भी नेटवर्किंग का ज्ञान होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर आपने पढ़ी है तो मैं आपको कहूँगा कि आप जस्ट ओवरव्यू के लिए देख सकते हैं या मेरी गलतियाँ निकालने के लिए देख सकते हैं। अगर आपने नेटवर्किंग नहीं पढ़ी है तो कोई बात नहीं है, मैं थोड़ा बहुत डिटेल में यहाँ पर बता दूंगा, इसलिए ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। तो जो आपकी स्क्रीन पर एक एग्जाम्पल आ रहा है ip address का, ये ip address चार सेट में होता है। इसके अंदर तीन जो डॉट्स होती है वो उसे सेपरेट करती है हर एक सेट को, और जो हर एक सेट होता है ना उसके अंदर ज़ीरो से टू फिफ्टी फाइव तक के नंबर होते हैं। आईपी का मतलब होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, और ये दो वर्जन्स में अवेलेबल होता है। जो अभी आपकी स्क्रीन के ऊपर एग्जांपल आ रहा है वो है आईपी वर्जन फोर। ये चार सेट में होता है और चारों सेट को सेपरेट करती है तीन डॉट्स, ठीक है। हर एक सेट के अंदर ज़ीरो से टू फिफ्टी फाइव तक नंबर होते हैं और ये वेरी करता है बहुत सारी अलग अलग चीज़ों में। इसके अंदर बहुत सारी क्लासेस होती है। क्लासेस का मतलब लेवल्स होती है, अलग अलग लेवल्स होते हैं, class A, class B, class C और डी और ई तक जाता है। इसी का एक लेटेस्ट वर्जन आया है जो कि है आईपी वर्जन सिक्स, आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा। और ये अभी बिल्कुल मतलब लाइक अभी फैला नहीं है इतना, धीरे धीरे फैल रहा है, तो इसे आने में थोड़ा सा समय लगेगा। तो ये दो वर्जन हैं इसके, जो कि है आईपी वर्जन फोर और आईपी वर्जन सिक्स। अब हम इनके टाइप्स के बारे में बात करते हैं। तो जो सबसे पहला टाइप होता है वो होता है पब्लिक ip address, जो दूसरा टाइप होता है वो होता है लोकल ip address. अब मैं जस्ट थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूँ कि ये दोनों होते क्या हैं।
जो पब्लिक ip address होता है वो बेसिकली आईएसपी की तरफ से दिया जाता है, जो कि आईएसपी अगर आपको पता हो, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, जो भी आपकी सिम वगैरह होती है तो उनका ही आईएसपी, उन्हीं को आईएसपी बोला जाता है। जो आपका पब्लिक ip address होता है यही आपका मेन ip address होता है, जो कि इंटरनेट पर जब भी आप किसी वेब सर्वर या किसी वेबसाइट वगैरह से कम्युनिकेशन करते हैं या कोई डिवाइस से आप कम्युनिकेशन करते हैं तो यही ip address होता है जो कि कम्युनिकेशन करवाता है। जस्ट आप ऐसे समझिए, आपने अपने ब्राउज़र को ओपन किया कंप्यूटर पे और उस पर लिखा W W dot Google dot com. मान लीजिए कि ये आप हैं और ये गूगल का सर्वर है, तो आपके दोनों के ही एक ip address होते हैं, पब्लिक ip address, जिससे आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं और रिजल्ट को सही जगह पहुंचा सकते हैं। तो जब आप रिक्वेस्ट करते हैं यहाँ से, जैसे ही आप मतलब ब्राउज़र में जाते हैं और गूगल डॉट कॉम लिखते हैं, तो जैसे ही आप यहाँ से रिक्वेस्ट करते हैं तो वो जो रिक्वेस्ट होती है वो आपके आईपी के थ्रू जाती है यहाँ पर, और जो जो भी गूगल का ip address होता है, जो पब्लिक ip address होता है, उस ip address के पास जाती है। डीएनएस अभी हम पढ़ने वाले हैं थोड़े दिन बाद, उस पब्लिक ip address पे जाती है एंड देन वो रिक्वेस्ट करती है एंड देन इनको पता चलता है कि भैया फलाने ip address से एक रिक्वेस्ट आई है, जाके उन्हें रिजल्ट दो। तो जब वो रिजल्ट जाता है तो वो पर्टिकुलर सिर्फ उसी बंदे के पास जाता है जिसने रिक्वेस्ट करी है। तो इस तरह से आइडेंटिफाई करना ईजी हो जाता है। तो ip address कुछ इस तरह से काम करता है और जो पब्लिक ip address होता है वो इसका पहला टाइप होता है और इस तरह से काम होता है। अब जो दूसरा टाइप होता है वो होता है आपका लोकल ip address. और लोकल ip address किस तरह से काम करता है, अगर आपके घर में ब्रॉडबैंड कनेक्शन हो, अगर ब्रॉडबैंड कनेक्शन ना भी हो और अगर आपने कभी अपने दोस्तों को हॉटस्पॉट दिया हो, अपने फ़ोन से वाईफाई कनेक्शन दिए हो, तो आप इस चीज़ को अच्छे से समझ पाओगे। मान लीजिए कि ये जो चीज़ है ये आपका राउटर या मॉडेम या फिर आपका फ़ोन जिस पे आपने हॉटस्पॉट क्रिएट किया है, ठीक है, ये आपके कुछ चार दोस्त हैं या चार नेटवर्क डिवाइसेस हैं या चार नोड्स कह लो, कंप्यूटर कह लो, जो आपको कहना है वो कह लो। अब क्या होता है कि जो आपका आईएसपी है वो इस राउटर को एक पब्लिक ip address देता है, जिससे इंटरनेट वगैरह कनेक्ट करने में इजी इजीनेस होती है। इसके बाद जब आप ये डिवाइसेस इस राउटर से कनेक्ट करते हैं तो ये जो राउटर या मॉडेम या जो भी आपकी डिवाइस है जिस पे आपने हॉटस्पॉट क्रिएट किया है, आ, वो क्या करता है कि इन चारों डिवाइसेस को एक अपना अलग से लोकल ip address देता है। लोकल ip address कई बार मैचिंग हो सकते हैं या रैंडम भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो ये चार अलग अलग लोकल ip address पे काम करते हैं। अगर इनमें कम्युनिकेशन हो रहा है तो लोकल ip address के थ्रू हो रहा है, मतलब राउटर और इनके बीच में जो भी कम्युनिकेशन होता है वो लोकल ip address के बीच में होता है। लेकिन राउटर से आईएसपी के बीच में जो भी कम्युनिकेशन होता है वो पब्लिक ip address के थ्रू होता है। और जब भी आप यहाँ से रिक्वेस्ट करते हो इस चीज़ से, तो ये आपके राउटर तक जाती है, देन राउटर से आईएसपी के पास जाती है। तो आपका जो मेन लास्ट में जो ip address होता है, जो पब्लिक ip address होता है, वही काम करता है। तो जब भी जो भी ट्रेसिंग वेसिंग होती है या जो भी ट्रैक करते हैं, जो भी सारी चीज़ें होती है, वो पब्लिक ip address के थ्रू होती है। तो ये तो जस्ट बेसिक नॉलेज था ip address के बारे में। अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप linux के अंदर अपना ip address देख सकते हैं और कैसे windows के अंदर आप अपना ip address देख सकते हैं। सबसे पहले linux के अंदर, जो कि मैंने कमांड पहले भी बताई है, I F config, इससे आपको अपने जो लोकल ip address है उसके बारे में पता चल जाएगा। एंड इसके अंदर जैसे ही आप कमांड टाइप करते हैं तो यहाँ पर आपको ई टी एच ज़ीरो दिखेगा, या जो भी आपने कनेक्शन कर रखा हो, अगर आपने वाईफाई वगैरह से कनेक्ट कर रखा है तो वो सारी चीज़ें दिखेंगी। लेकिन यहाँ पर आपको जो भी IP Address दिखेगा वो लोकल IP Address होगा, ठीक है। और यहीं पर आपको IP Address जो आपका सिक्स वर्जन है वो भी यहाँ पर दिख जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप linux के अंदर IP Address देख सकते हैं, लोकल IP Address. बात करें हम windows की, तो windows के अंदर दो तीन अलग-अलग तरीके होते हैं IP Address को चेक करने के लिए। अगर मैं सबसे बेसिक तरीके बताऊं तो आपको जैसे ही आप अपने टास्क बार देखेंगे तो टास्क बार पे यहाँ पर ये जो नेटवर्क का साइन है ये आपको दिखेगा, और अगर ना भी दिखे तो ये जो एरो है यहाँ से आप देख सकते हैं, कई बार हाइड हो जाता है। तो यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है, open network and sharing centre पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से ऑप्शन दिखेंगे, तो चेंज एडेप्टर सेटिंग पे जाना है। यहाँ पर आपको जस्ट एक ही चीज़ दिखेगी, या हो सकता है अगर आपने वीएम मशीन अगर बना रखी है तो आपको ढेर सारे अलग अलग ऑप्शन दिखें। आपको जस्ट जाना है इथरनेट ज़ीरो में, क्योंकि हम अभी इथरनेट ज़ीरो की बात कर रहे हैं। यहाँ पर जाना है आपको प्रॉपर्टीज़ के अंदर, देन यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस दिख जाएंगे। सबसे पहला, अगर आप आईपी वर्जन फोर के ऊपर जाना चाहते हैं, उसे चेंज करना चाहते हैं, उसे देखना चाहते हैं तो वो दूसरा जो ऑप्शन है वो है आईपी वर्जन सिक्स का। अभी हम जस्ट आईपी वर्जन फोर पे चलते हैं। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन आएगा, एंड देन यहाँ पर आपका जो भी IP Address होगा वो दिख जाएगा। यहाँ से आप उसे चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। आ, उसके लिए आपको just use the following IP address पे क्लिक करना है, एंड देन यहाँ से आप उसे चेक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको जस्ट इतनी माथापच्ची नहीं करनी है तो आप विंडो आर दबाकर रन बॉक्स ओपन करके सी एम डी ओपन कर सकते हैं, और सी एम डी के अंदर आई पी कन्फिग एक कमांड होती है, आई पी कन्फिग, और जैसे ही आप उसे एंटर करेंगे तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें दिख जाएगी। यहाँ पर आपको आई पी वर्जन फोर का IP Address, जो भी आपका लोकल IP Address है वो, और आई पी वर्जन सिक्स जो कि लोकल आई पी, आई पी है आपका, वो दिख जाएगा। तो इस तरह से आप लोकल IP एड्रेसेस देख सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपने डिवाइस का पब्लिक IP Address देख सकते हैं। पब्लिक IP Address को देखने के लिए मैं जस्ट कुछ वेबसाइट्स हैं वो सजेस्ट करूंगा। सबसे पहले तो आप what is my IP address लिख के भी टाइप कर सकते हैं गूगल पे, और वो डायरेक्टली आपको दिखा देगा। लेकिन अगर आप वेबसाइट के थ्रू जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको और भी कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें मिल जाती है। जैसे कि आपको यहाँ पर आपका पब्लिक IP Address तो दिख ही गया है, वर्जन सिक्स वर्जन फोर दोनों। तो अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर इसने मेरे आईएसपी वगैरह के बारे में बता दिया है और मेरी सिटी वगैरह के बारे में भी बता दिया है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर मेरी लोकेशन वगैरह भी देख सकते हैं, ब्ला ब्ला ब्ला, ये सब मैं हाइड करने वाला हूँ। तो एक तो ये चीज़ हो गई, यहाँ से आप देख सकते हैं। एक, एक होता है I P info dot I P और स्लैश आई पी अगर आप लिख देते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरह से टेक्स्ट आ जाता है। अदरवाइज़ आप जस्ट IP Address इस तरह से भी सर्च कर सकते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। जैसा कि अब ये मेरी जो सिटी है वो कुछ और ही बता रहा है और यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें बता रहा है जो कि नहीं बतानी चाहिए थी इसे। वेल पब्लिक ip address को देखने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए मैं तो सिर्फ वेबसाइट ही सजेस्ट करूँगा, क्योंकि वेबसाइट में क्या है कि थोड़ा सा लाइक आप हर एक डिवाइस से कनेक्ट करके उसे एक्सेस कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप फिर भी टर्मिनल के अंदर जाना चाहते हैं क्योंकि ये सेक्सी लगता है तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। मैं कुछ आपको कमांड्स बता देता हूँ। सबसे पहली जो चीज़ है वो है हमारी curl command, curl C U R L. हो सकता है मेरा गरीबों वाला एक्सेंट आ रहा हो थोड़ा सा, तो कर्ल आप यूज़ कर सकते हैं या फिर आप डब्ल्यू गेट यूज़ कर सकते हैं। कर्ल के अंदर मुझे ठीक लगता है क्योंकि टर्मिनल पर ही डायरेक्ट रिजल्ट आ जाएंगे तो ज़्यादा कोई टेंशन वाली बात नहीं है। डब्ल्यू गेट अगर आप यूज़ करते हैं तो उसके अंदर लाइक टेक्स्ट फाइल वगैरह बनेगी तो उसमें थोड़ा सा अजीब, तो मैं जस्ट कर्ल सम, समझा देता हूँ। तो आप कर्ल यूज़ करें। कर्ल के लिए जो कि मैंने बताया था अभी जो अभी जो हमने वेबसाइट्स यूज़ करी थी वही हम ये यहाँ पर वेबसाइट्स यूज़ करेंगे। तो I P info dot I O हमने यूज़ किया था एंड स्लैश करके आई पी यूज़ किया था। तो जैसे ही आप इसे करते हैं तो देखिए यहाँ पर आपको जस्ट कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, ज़्यादा मतलब माथापच्ची करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, जस्ट आपको यहाँ पर मिल गया। अगर आप डब्ल्यू गेट यूज़ करते हैं तो वो एक टेक्स्ट फाइल डाउनलोड करता है एंड देन आपको उसे एक्सेस करना पड़ता, उसे ओपन करना पड़ता है एंड देन आपको वो दिखती कि हाँ इसके अंदर क्या लिखा हुआ है। लेकिन करले से क्या हुआ कि डायरेक्टली टर्मिनल के ऊपर ही आ गया और वहीं पर सारी चीज़ें ख़त्म हो गई। मतलब इससे ईजी और क्या हो सकता है। सेम चीज़ आप अपने Android या कोई भी iOS डिवाइस है या कोई भी आपके पास में फ़ोन है जिसमें आप ब्राउज़र एक्सेस कर सकते हैं, या कोई भी ऐसी डिवाइस है जिसके अंदर ब्राउज़र है, आप वहाँ से उस वेबसाइट को एक्सेस करके अपना पब्लिक ip address चेक कर सकते हैं। दैट्स इट, आज के लिए बस इतना ही था और आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी जो भी मैंने इसमें बताया। और अगर आपको फिर भी कुछ डाउट्स रहते हैं, अगर आप कुछ क्वेश्चंस करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, अदरवाइज आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर वहाँ पर भी पूछ सकते हैं। नेक्स्ट आने वाली वीडियोस में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने ip address को छुपा सकते हैं या चेंज कर सकते हैं, तो उसके लिए आप कौन कौन सी मेथड्स यूज़ कर सकते हैं और सभी को हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे कि कैसे उन चीज़ों का यूज़ करके आप अपनी आइडेंटिटी को हाइड कर सकते हैं और ट्रेसर्स जो होते हैं या trackers जो होते हैं उनसे बचा सकते हैं अपने आप को ट्रैक करने से। तो ये सीरीज़ चलती रहेगी और इसके बाद जैसे ही आप परफेक्ट हो जाओगे तो हम डार्क वेब एक्सेस करना सीखेंगे और उसके अंदर जो भी चीज़ें होती है बेसिकली वो उसके बारे में हम सारी डिटेल में सीखेंगे। काफ़ी लोग पहले से रिक्वेस्ट कर रहे हैं इस चीज़ के बारे में, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि पहले जब ये सारी चीज़ें हो जाए, अपने आप को छिपा लें हम ठीक से सिक्योर हो जाए, देन हम उस चीज़ के ऊपर चलेंगे और काफ़ी डीप में हम उसके ऊपर बात करेंगे। हो सकता है तीन चार वीडियोज़ उसके ऊपर भी आए, तो सारी वीडियोज़ देखते रहना। कुछ भी प्रॉब्लम आए तो टेलीग्राम कमेंट सेक्शन खुला है, वहाँ जाकर पूछ सकते हो। अदरवाइज़ इतना प्यार देने के लिए, इतना सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो मिलता है, बाय।